ओम महालक्ष्मी नमो नमः। धन प्राप्ति के लिए अक्षय तृतीया पर करे ये उपाय, सुख समृद्धि से भरा रहेगा घर। दोस्तों, पंचांग के अनुसार हर साल वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि पर अक्षय तृतीया का पर्व मनाया जाता है। इस साल 22 अप्रैल दिन शनिवार को अक्षय तृतीया मनाई जाएगी। हिंदू धर्म में अक्षय तृतीया को बहुत ही खास माना जाता है। किसी भी मांगलिक कार्यों के लिए ये दिन शुभ होता है। यही वजह है कि लोग अक्षय तृतीया के दिन बिना मुहूर्त देखे ही विवाह, गृह प्रवेश, नए व्यापार की शुरुआत, धार्मिक अनुष्ठान और पूजा पाठ आदि करते हैं। सोना खरीदने के लिए भी ये तिथि सबसे शुभ मानी जाती है। अक्षय तृतीया के दिन माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की पूजा अर्चना करने से सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। इसके अलावा अक्षय तृतीया पर कुछ उपाय भी बेहद शुभ फल देने वाले होते हैं। तो आइए जानते हैं माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए अक्षय तृतीया पर कौन से उपाय करने चाहिए। दोस्तों, दीपावली की ही तरह अक्षय तृतीया के दिन भी माँ लक्ष्मी की पूजा की जाती है। इससे माँ लक्ष्मी की कृपा बरसती है और घर धन धान्य से भरा रहता है। ऐसे में माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए अक्षय तृतीया पर गुलाबी फूल अर्पित करें। इसके अलावा नई स्फटिक की माला अर्पित करें। यदि नई माला न मिले तो पुरानी स्फटिक की माला को गंगा जल में धोकर अर्पित कर सकते हैं। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी की कृपा से जीवन में धन समृद्धि की प्राप्ति होगी। अक्षय तृतीया के दिन सोने चांदी की चीजों की खरीदारी करना शुभ माना जाता है। इससे बरकत आती है। अगर आप भी बरकत चाहते हैं तो इस दिन सोने या चांदी से बनी लक्ष्मी की चरण पादुका लाकर घर में रखें और इसकी नियमित पूजा करें। इससे घर हमेशा धन धान्य से भरा रहेगा, क्योंकि जहां मां लक्ष्मी के चरण पड़ते हैं वहां कभी भी धन का अभाव नहीं रहता है। अक्षय तृतीया के दिन केसर और हल्दी से मां लक्ष्मी की पूजा करें। ऐसा करने से आर्थिक परेशानियां दूर होती है। इसके अलावा इस दिन पूजा स्थान पर एकाक्षी नारियल स्थापित करने से मां लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। अक्षय तृतीया के दिन ग्यारह कौड़िया ले।
फिर इन्हें एक स्वच्छ लाल कपड़े में बांधकर पूजा स्थान में रख दे। इसमें देवी लक्ष्मी को आकर्षित करने की क्षमता होती है। अक्षय तृतीया पर दान पुण्य करना शुभ माना जाता है। इस दिन दान देने वाला सूर्यलोक को प्राप्त करता है, इसलिए अपनी क्षमता अनुसार कुछ दान जरूर करें। आप सभी को अक्षय तृतीया की शुभकामनाएं। ओम महालक्ष्मी नमो नमः। धन्यवाद।